नमस्ते रिजु।
नमस्ते दादा।
आज का चिंतन किस विषय पे करेंगे बताइए।
दादा आज का प्रश्न अम, तीन गुण जो I think chapter fourteen thirteen में दिए गए हैं अ, सत्व रजस तमस जो कि अ, प्रकृति का पार्ट है और प्रकृति ईश्वर का पार्ट है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है इसको हम अपनी डेली लाइफ में कैसे यूज़ कर सकते हैं? थियोरेटिकली एक बार के लिए सुन सुना है समझा है लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं? दैट इज़ द क्वेश्चन दादा।
देखो, पहले हम इन गुणों के बारे में समझने का प्रयत्न करते हैं कि गुण है ये है क्या। सत्व, रज और तम, इन तीन गुणों के बारे में हमने सुना है, या इन तीन नामों से तीन गुण होते हैं ऐसा हमने सुना है, लेकिन इन तीनों का अर्थ क्या है ये हमें पता है क्या? इसके बारे में अगर हमें पता हो तो फिर हम देखेंगे कि इनके साथ हमें कैसे रहना है। सृष्टि में क्या होता है कि there is material in the srishti, simply matter. Matter exists in nature, ये तो है ना। जो मैटर है which is unable to do anything on its own, in the sense कि matter has no intention as such. हम देखेंगे तो मैटर जो है वो केवल है। समझ लो ये हमारे पीछे का पर्वत है, या मिट्टी है, या पत्थर है, या पानी है, या समंदर है, ये है, केवल है। सो ये जो बाहर की हमको सृष्टि दिखती है ना, so the material aspect of nature, that material aspect of nature we can say is tamoguna, more और लेस। इतना क्लियर कट नहीं है, इसका पूरा एक्सप्लेनेशन उपनिषद वगैरह में आता है कि कैसे सृष्टि तैयार हुई, फिर कहाँ से क्या तैयार तैयार हुआ, और उसमें से इतने परसेंटेज गुण इसमें गए और ये गए और वो गए, और फिर महाभूत आए, फिर इसका जो सूक्ष्म तत्व है वो इसमें गया, फिर वो स्थूल तत्व है वो उसमें गया, वगैरह वगैरह। उसका बहुत ज़्यादा थियोरेटिकल और टेक्निकल डिस्क्रिप्शन है, which is not really as important as understanding some fundamental concepts, basic concepts. तो समझो कि मैटर इज तमोगुण, सिंपली मैटर। ओके, अच्छा, इस मैटर में ट्रांसफॉर्मेशन होता है। That transformation happens due to tamoguna, sorry रजोगुण। मैटर इटसेल्फ इज तमोगुण, उसमें जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो होता है रजोगुण से। तो कैसा होता है कि जैसे मेरे पास एक, आई हैव दिस ऑब्जेक्ट, This is an object, this is a phone, this rings whenever I don't want it to ring, तो इसलिए I have to turn it off, but sometimes I forget. तो ये वस्तु जो है ना, इस वस्तु को मैं जब प्राप्त करना चाहता हूँ, इस वस्तु के बारे में मेरे मन में जब इच्छा उत्पन्न होती है, तो इस वस्तु को प्राप्त करने के लिए मैं कुछ ना कुछ करता हूँ। So when desire propels us to interact with matter, it happens because of रजोगुण। सो रजोगुण क्रिया प्रधान है, तमोगुण जो है वो वस्तु प्रधान है। तो तमोगुण is matter oriented, रजोगुण is action oriented. Why is this action undertaken? The action is undertaken because as a result of the action, the one who is acting, कर्म करने वाला जो करता है, उसको ऐसा लगता है कि इस कर्म का कुछ कर्म फल मिलेगा और उस कर्म फल के मिलने से मैं सुखी हो जाऊँगा। This is what रजोगुण does to us. और ये तीनों गुण जो है ना, अच्छा तीसरा अभी तीसरा सत्व गुण है। तो सत्व गुण is the principle on which रजोगुण is based. In the sense रजोगुण is going to act in a certain manner to get a certain result. अगर मुझे प्यास लगी है तो मैं पानी की बोतल लेता हूँ और पानी पीता हूँ, ठीक है। तो पानी itself is a part of तमोगुण। The gross water, the element, gross element water which I see here, which I drank just now, it's matter, ठीक है ना। मेरे मन में इच्छा उत्पन्न हुई कि ये पानी मैंने पीना चाहिए क्योंकि इस क्रिया से और इस कर्म से मेरी प्यास बुझेगी। So I had this desire to come to an equilibrium. देखो हमारा सारा जो होता है ना, हम क्या सोचते हैं हमेशा कि जो कुछ भी कर्म करेंगे, हमने इसके पहले भी देखा है कि we want to do something because we want to be happy और we want to avoid something also to be happy. जो हम करते हैं कर्म उसको कहते हैं प्रवृत्ति, या कुछ प्राप्त करते हैं, और जो हम अवॉइड करते हैं उसको कहते हैं निवृत्ति। अब जैसे पानी पीने की प्रवृत्ति हुई क्योंकि पानी पीने से हमको अच्छा लगा, लेकिन हम पीते रहेंगे क्या? तो उससे निवृत्त भी तो होना पड़ेगा। तो जगत के किसी भी वस्तु के बारे में, जगत की किसी भी वस्तु के बारे में ऐसा ही होता है। When we interact with it, initially it feels very good, and then over time what feels good will feel bad. तो यह हर वस्तु के साथ होता है। जब हम इस अनुभव से सीखते हैं तो फिर हमें ये बोध होता है, या हमें ये ज्ञान होता है, या हमें ये विजडम होता है कि किस वस्तु के साथ कितना इंटरेक्ट करना है।
This wisdom will allow us to stay happily in the world. तो इसका जो बॉटम लाइन है वो तो हम हमेशा सोचते हैं उसके बारे में। युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखः। तो जो कुछ भी हम करेंगे इस जगत में वो हम युक्त करेंगे। युक्त यानी appropriate. So if we act in the world appropriately, युक्त आहार what we consume, युक्त विहार how we behave, युक्त स्वप्न how we live in the waking experience, युक्त sorry युक्त स्वप्न means how we experience our dreams, युक्त अवबोधस्य, अवबोधस्य means waking experience. So if we remain according to appropriate behavior or we behave appropriately during our waking experience, so then our dreaming experience is also beautiful. हमारे गुरुजी जो है स्वामी जी, स्वामी अनुभवानंद, वो हमेशा एक उदाहरण देते हैं। वो कहते हैं कि अगर हम देर रात को सोएँगे और देर रात तक हम लोग भयानक भयानक मूवीज देखेंगे या फिर सीरियल्स देखेंगे, वो हमेशा जो उदाहरण देते हैं ना, that title itself is so funny. वो कहते हैं कि जलती ट्रेन में लटकती लाश, ऐसी मूवी अगर हम देखेंगे सोने से पहले तो हमारे स्वप्न में श्री कृष्ण भगवान मुरली बजाते तो नहीं आएँगे, वो सुदर्शन चक्र लेके आएँगे। So whatever we do during our waking will be reflected in our dreams. अगर मैं दिन भर किसी काम में लगा हुआ हूं तो उसी काम के बारे में मुझे स्वप्न आएगा। ये हमने सबने अनुभव किया है। The last movie I went and saw in a movie theatre was the Jurassic World, जिसमें वो इरफान खान था ना, वो वाली मूवी मैंने देखी थी। अभी कितने साल हो गए, दस एक साल हो गए होंगे। तो वो सिनेमा देखने के बाद मैं जब घर गया तो रात को नींद में मुझे वही दिखाई दे रहा था, all these dinosaurs running around here and there, वो सब दिखाई दे रहा था। क्यों नहीं दिखाई देगा? Because our mind was focused on it and our mind was captivated by that experience. So that experience lingers on in the dream experience also. अगर हमारे मन में भय है किसी वस्तु के, व्यक्ति के बारे में या परिस्थिति के बारे में, तो वो भय हमें रात को सपने में भी दिखाई देगा। उसी प्रकार के सपने आएँगे।
और अगर, हाँ बताओ।
क्वेश्चन। <clears throat> दादा, अम, आपने बोला जो मैटर है वो तमोगुण है, जो इच्छा है वो रजोगुण है।
इच्छा नहीं, एक्शन।
एक्शन, अच्छा एक्शन है वो रजोगुण है।
हम्म, रजोगुण है।
और सतगुण का क्लियर नहीं हुआ दादा।
सत्वगुण जो है ना, सत्वगुण is the principle based on which action is undertaken for a specific result. सत्वगुण is the principal. सो देखो, अभी I will give you another example. मेरे हाथ में ये वस्तु है। So if I drop it, it falls down.
hmm,
Why does it fall down?
hmm.
Because of the principle of gravity. ठीक है ना? अच्छा, तो अभी ऐसा है कि ये जो प्रिंसिपल ऑफ ग्रेविटी है ये फंडामेंटल है, या फिर ये कितने स्पीड से गिरेगा, इतनी हाइट से अगर उसको छोड़ेंगे तो कितनी स्पीड से गिरेगा, उसका अगर मुझे अंदाज है तो फिर then, अ, मैं उसको बहुत ऊपर से नहीं गिराऊँगा, नहीं तो ये टूट जाएगी।
ओ, ओके।
तो
वाह, तो यानी नेचर्स नेचर्स लॉज
नेचर्स लॉज और सत्वगुण।
और सत्वगुण, क्योंकि वो एक्शन तो उसी के, मेरे को प्यास लग रही है क्योंकि भाई मेरे शरीर में पानी खत्म हो गया है।
ओके, हाँ, खत्म हो गया है।
हाँ, तो वो तो नेचर लॉ है।
सो प्रकृति का ये, हाँ, ये जो सारा प्रिंसिपल है ना, this principle is based on सत्वगुण।
hmm, वाह, ब्यूटीफुल।
तो इसमें क्या है देखो, if we understand सत्वगुण and if we live according to सत्वगुण, then क्या होगा कि हमको इनके ऊपर उठने के लिए आसानी होगी। अगर हम तमोगुण में फंसे रहेंगे तो क्या करेंगे, हम शॉपिंग करेंगे और बहुत सी चीजें जमा करेंगे, will collect things because we are interested in matter. जो सचमुच इस जगत का स्वरूप जानता है उसकी दृष्टि में सोना, हीरा, मोती और मिट्टी, इसमें कोई अंतर नहीं है। हनुमान की एक कथा है, हनुमान जी की। हनुमान जी को सीता मैया ने एक हार भेंट किया, अपने गले में से निकाल के दिया। तो उसने उस मोती के हार को मुँह में लेकर के उसको चबाया, मोतियों को चबाया देख, देखने के लिए कि उसके अंदर राम है कि नहीं। So he was not interested in anything which did not contain Ram. अगर इसके अंदर राम नहीं है तो मुझे वो नहीं चाहिए। It is worthless for me, whether it is मोती और हीरा और सोना या मिट्टी। देखो, if you look at any matter, any matter, सोना चांदी हो गया, हीरा मोती हो गया, कुछ भी हो गया, At the bottom of it what exists मुझे बताओ। Any and all matter will contain neutrons, protons and electrons,
Yeah. And the principle due to which they move.
is it not? हाँ। अच्छा, दूसरा प्रिंसिपल ये है कि depending upon the number and the manner in which these three entities come together, the thing will appear and behave differently.
Hmm.
देखो, इसका सिंपल एग्जांपल है कि hydrogen contains one proton and one electron, it does not contain any neutron at all. Oxygen contains eight protons, eight electrons, eight neutrons. होता क्या है कि two hydrogens and one oxygen will come together and H2O will be formed. Now hydrogen has different properties. Oxygen has different properties. When one oxygen, hydrogen has different properties, oxygen has different properties. Two hydrogens, one oxygen, they come together, H2O gets formed. H2O will have completely different properties. यानी इसका अगर गणित करेंगे, जोड़ करेंगे, तो हमें पता चलेगा कि H2O के अंदर आठ और दो दस इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स है और आठ न्यूट्रॉन्स है टोटल मॉलिक्यूल, है ना। गणित जोड़ तो हमारा बराबर हो गया, लेकिन केमिस्ट्री जो है वो अलग है।
Hmm.
सो गणित never translates into chemistry, doesn't translate into chemistry. अच्छा, कार्बन का देखो, कार्बन एटम जो है उसमें छह इलेक्ट्रॉन, छह प्रोटॉन, छह न्यूट्रॉन है। उसमें कार्बन कार्बन अगर एक साथ होंगे तो उनका अगर ओरिएंटेशन किसी प्रकार से होता है तो एक ओरिएंटेशन से डायमंड बनता है, दूसरे ओरिएंटेशन से ग्रेफाइट बनता है, तीसरी ओरिएंटेशन से ग्रेफीन बनता है। They are all carbon. चौथे ओरिएंटेशन से कोल बन जाता है बेचारा।
Hmm.
Simple carbon.
Orientation क्या चीज है ये? What is orientation in?
Molecular orientation. तो कार्बन के अंदर छह प्रोटॉन, छह इलेक्ट्रॉन और छह न्यूट्रॉन है, ठीक है ना। तो उसके न्यूक्लियस के अंदर छह प्रोटॉन और छह न्यूट्रॉन्स होते हैं और छह इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो उनके ऑर्बिटल्स में घूमते हैं।
Hmm. Right.
अच्छा, कार्बन के एटम्स इस प्रकार से अगर अरेंज होंगे, see carbon has two electrons in its innermost orbit and then there are four electrons in the outer orbit.
Hmm.
Chemistry में क्या है सिद्धांत कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट जो होता है ना, उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक्सचेंज हो सकते हैं
Right. Right.
और वो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये हमने केमिस्ट्री में सीखा था।
Right.
ये ऐसा क्यों होता है तो इसका कोई उत्तर नहीं है। This is how it is, this is nature's law.
तो ये Nature's law जो होता है ना, वो हम लोग सीखते हैं या वो हम लोग ढूंढते हैं।
Right.
So scientist does not create chemistry, scientist only discovers whatever exists.
Correct.
तो उसमें अभी क्या होता है कि आउटर मोस्ट शेल, उसको वैलेंस शेल बोलते हैं, तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स का आदान प्रदान होता है या शेयरिंग भी होता है। शेयरिंग अगर होता है तो उसको कहते हैं कोवैलेंट बॉन्ड, और अगर आदान प्रदान होता है तो फिर उसको बोलते हैं आयोनिक बॉन्ड।
Hmm.
तो जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, उसमें है तो कोवैलेंट बॉन्ड, लेकिन उसमें there is a slight polarity also. तो उसके अंदर एक, एक और थोड़ा सा पॉजिटिवली चार्ज्ड एटमॉस्फेयर होता है और दूसरी ओर नेगेटिवली चार्ज एटमॉस्फेयर होता है, तो उसका थोड़ा सा पोलैरिटी भी होता है, थोड़ा सा उसमें चार्ज भी होता है। Charge in the sense it's an orientation, charge नहीं होता है। वाटर is basically और any material for that matter cannot be charged, it has to be neutral. ऐसा किसी भी जगह पे you will not see anything charged, ऐसा इलेक्ट्रॉन फ्रीली नहीं मिलेगा कहीं, वो कहीं ना कहीं जाकर के ग्राउंड हो जाएगा।
Right.
अल्टीमेटली अगर फ्री कुछ है इलेक्ट्रॉन तो वो ग्राउंड हो जाएगा। It has to.
Right.
So you cannot, uh, you cannot have, uh, charged particles और चार्ज्ड एलिमेंट्स और चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स और anything. No, it will always be in vicinity of or in combination with something that is oppositely charged. Okay, you shared a file in the meeting. What is that?
Just sorry, Dada. Uh, <laughs> I couldn't resist.
<laughs> You could not help, but you shared a, uh, उसके बारे में बताओ ना मुझे पहले।
मैंने एक ग्रेफाइट का हेक्सागोनल क्रिस्टल स्ट्रक्चर और डायमंड का face centred cubic crystal, that is why they are different solid forms.
हाँ
जो आपने बोला ना, they are orientation.
हाँ, Orientation अलग है उसका।
करेक्ट.
तो कार्बन में क्या होता है कि see carbon can have a planar structure, carbon carbon molecules के, और फिर then two planes can have you know bonds between them, उस प्रकार का एक स्ट्रक्चर हो सकता है। या फिर, अ, चार दिशाओं में चार उसके हाथ है ऐसा समझो, और अगर चार दिशाओं से चारों हाथ से अगर carbon atoms will hold on to each other, तो बड़े स्ट्रांग बॉन्ड हो जाते हैं वो, and that becomes diamond.
Hmm.
Diamond is one of the hardest things you can ever find, because that bond is very hard to break, इसलिए वो बहुत सॉलिड मटेरियल होता है।
Correct.
और देखो diamond will be transparent, whereas graphite will be dark, black होगा वो। मटेरियल वही है, लेकिन किस प्रकार से वो जुड़ा है एक दूसरे के साथ, उस पर निर्भर करता है कि उसकी प्रॉपर्टीज क्या होंगी।
वो
देखो,
तो वो जो नेचर है that is सत्व।
हाँ, ये जो प्रिंसिपल है ना, प्रिंसिपल is सत्व, और सत्व गुण के आधार पर ये सृष्टि परिवर्तित होती रहती है।
प्रिंसिपल। हाँ। हम्म।
So the transformation in the world happens according to rajogun, but the rajogun is based on the principle of sattva.
Hmm.
Transformation will happen because of rajogun. देखो, life also is, uh, responsible for transforming material. Do you know that this entire biosphere, biosphere means the top few feet of our Earth's surface, that is the biosphere.
hmm.
Biosphere means in this sphere, life is interacting with matter. Life is interacting in myriad forms. Life is interacting at, in the form of a single cell, all the way to very complex combination of cells, such as you and I.
Hmm.
At the bottom of each organism is a cell. Cell is the fundamental unit of a living thing. Some living things don't have any cells, like for example, viruses. Viruses appear to be living. They don't have a cellular structure. They only have damage causing material. So what virus does, virus will go and try to penetrate a cell and stay there, and then within that cell it will try to do all kinds of virulent things.
attach. So एक तरह से एक, एक जस्ट इट्स एन एनर्जी और इट्स ए थॉट कि एक मेरे मन में कोई गलत विचार आ जाए फिर मैं वो गलत बिहेव करने लगूँगा।
हाँ,
It's like virus is like that गलत विचार।
बिल्कुल होता है वो, करेक्ट। और देखो, गलत विचार से गलत परिणाम भी मिलता है ना। ऐसा नहीं है कि गलत विचार से गलत परिणाम नहीं मिलेगा। गलत विचार से गलत परिणाम मिलेगा तो वो किसी सिद्धांत पर आधारित होगा, वो भी सिद्धांत पर आधारित होगा।
हम्म।
सो इवन that सिद्धांत, इवन दैट सिद्धांत इज सत्वगुण।
करेक्ट। तो अगर
ऐसा नहीं कि वो नहीं है। सो देखो, और इस सब ज्ञान का उपयोग हम कैसा करेंगे वो हमारे ऊपर निर्भर होता है।
हाँ।
So for example, the principle of nuclear energy is neutral. हमने क्या सीखा कि if we break to, uh, if we break atoms या if we fuse atoms और व्हाटएवर, ये जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है।
तो उस बेसिस पर हम लोग पावर प्लांट भी डिजाइन कर सकते हैं, या फिर बॉम्ब डाल करके कोई शहर हम नष्ट भी कर सकते हैं। We can do both of them.
hmm.
अग्नि का प्रिंसिपल देखो ना, कि अग्नि का प्रिंसिपल ऐसा है कि अग्नि अगर कंट्रोल में रहेगा तो हम उसके ऊपर रसोई कर सकते हैं,
हम्म।
और अगर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है तो उससे घर जल जाएगा। अग्नि को उससे कुछ लेना देना नहीं है।
बिल्कुल।
द प्रिंसिपल, हाँ, द अग्नि का जो प्रॉपर्टी है वो है कि दाहकता।
उसका तो प्रिंसिपल।
Fire has the property of being hot. तो fire doesn't have any problem with it, fire is fire.
Correct.
लेकिन उसको हम किस प्रकार से उपयोग में लाएँगे वो हमारे ऊपर निर्भर है।
करेक्ट। तो वो आपका पहले पहले वाला वीडियो एक आप हमारा एक कॉन्वर्सेशन था कि ऑब्जेक्ट को नहीं पता है उसकी प्रॉपर्टी या उसका बिहेवियर, ये हमें पता है।
जगत में हाँ, हमको पता है।
हाँ।
हाँ, तो ये जो सेंशिएंट बीइंग है, द इंटेलिजेंट बीइंग, ये हमेशा इनसेंशिएंट मैटर से इंटरेक्ट करता है।
हम्म।
तो ये इंटरेक्शन जो है ना, interaction is dependent upon the रजोगुण। अगर ये जो सेंशिएंट बीइंग है उसको ऐसा लगता है कि इस इंटरेक्शन से मुझे सुख की अनुभूति होगी, तो देन वो इंटरेक्शन करता है, वो है रजोगुण। पर जो स्थित प्रज्ञ है
हम्म।
या जो योगी है उसको ये पता है कि ये इंटरेक्शन कहाँ तक लेके जाना है। तो वेकिंग एक्सपीरियंस में तो हमको इंटरेक्शन तो करना ही पड़ेगा, या इंटरेक्शन होगा भी। अगर मुझे भूख लगी है, हाँ, तो गुणों के प्रभाव के कारण मुझे भूख लगती है, और गुणों के ही प्रभाव के कारण जब मैं भोजन करता हूँ तो उसके बाद में मेरी भूख शांत भी हो जाती है।
क्योंकि वो तो, तो वो तो गुण है, वो तो नियम है। हम्म।
तो उसको हमने कहाँ तक ले जाना है। देखो, see all of this is happening according to प्रकृति।
हम्म।
मुझे जो भूख लग रही है that is nature. So anybody who has not eaten for a few hours will feel hungry, that is common to all of us.
Correct.
अच्छा, तो उसको अगर हमको शांत करना है तो हमको सबको पता है कि अगर हम खाना खाएँगे जब भूख लगी है उसके बाद तो हमें अच्छा लगेगा, you will feel good. Problem क्या होता है कि this process of eating is very pleasurable.
This is how nature works. Nature will entice us by its, उसको हम संस्कृत में प्रलोभन कहेंगे, temptations.
Hmm.
So nature has so many tempting things to offer to us. What are those things? Five things only. They fall under five categories, all of them. Those five categories क्या है? शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, that are corresponding with our sense organs. तो जगत की वस्तुओं से जब हम संपर्क या संयोग करेंगे तब हमें सुख या दुख की अनुभूति होगी, शीत या उष्ण की होगी, यानी बेसिकली हॉट और cold, but that will lead to सुख और दुख।
hmm.
तो ये बड़ा एंटाइसिंग होता है, इसको ठीक से समझना और उसके साथ ठीक से इंटरेक्ट करना, ये हमको गीता सिखाती है।
तो एक क्वेश्चन आ रहा है दादा।
तो बोला।
अम, अब जैसे आपने बोला स्थित प्रज्ञ, या स्थित प्रज्ञ यानी जिसका माइंड फिक्स्ड है, जिसका माइंड एकदम अ,
हम्म। जिसकी बुद्धि, जिसकी बुद्धि स्थिर है।
स्थिर है। तो अब यानी बुद्धि स्थिर किस पे हो? बुद्धि स्थिर हो कि सतोगुण क्या है, सतगुण क्या है, और रजगुण रजोगुण क्या है, और तमोगुण क्या है, और हमारे आसपास की चीजों को हम इसी तरह से देखने लगे, और फिर हमें ये पता चल जाए कि भाई आ, सब चीजें इम्पोर्टेंस हमें सिर्फ सतोगुण को ही देना है। अगर वो समझ में आ रहा है कि प्रिंसिपल नेचर्स लॉज प्रिंसिपल्स क्या हैं, तो कहीं से एक्सपेक्टेशन, ओवर एक्सपेक्टेशन होनी बंद हो जाएगी।
नहीं देखो, अल्टीमेटली हमको क्या सीखना है, सत्वगुण का जो प्रभाव है उससे हम सीखते जाते हैं। We try to understand the principles behind everything.
हम्म।
ये सत्वगुण का प्रभाव है, ठीक है।
हम्म।
तो ये समझते समझते अल्टीमेटली हमें, अभी मैंने जो बताया ना कि at the bottom of everything there are only three things, neutrons, electrons and protons. ये हमने केमिस्ट्री में सीखा था।
हम्म। राइट।
तो when we understand the fundamental nature of anything और एवरीथिंग, अच्छा उसका यूटिलिटी भी है, ऐसा नहीं कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
सोने की यूटिलिटी है, लोहे की यूटिलिटी है, या पानी की यूटिलिटी है।
हम्म।
हीरे जवाहरात की यूटिलिटी खाने के लिए नहीं है, लेकिन you know you hold on to it thinking that it is valuable. It is valuable only to the extent somebody is going to give you something in return for it.
हम्म।
मुझे बताओ कि अगर हमारे सबके पास केवल हीरे जवाहरात होते और खाने के लिए कुछ भी नहीं होता, तो मुझे बताओ कि हीरे जवाहरात वुड बी मोर वैल्यूएबल और खाना वुड बी मोर वैल्यूएबल।
हम्म।
तो अगर कोई किसान है जिसके पास theoretically there is no conflict in the world and there is one farmer और there are a few farmers who have food and all of us have no food but only हीरे जवाहरात.
Hmm.
How will the exchange happen? The exchange will happen in such a way कि हम तो पूरा ट्रक भर के हीरे जवाहरात दे देंगे उसको और एक कटोरा भर के खाना मिलेगा हमको।
हम्म।
ऐसा भी हो सकता है।
करेक्ट।
तो वैल्यूएबल क्या है और वैल्यूएबल क्या नहीं है, उसके लिए हम कहते हैं तारतम्य। तारतम्य यानी तरतम जो होता है ना, तारतम्य का अर्थ पता है क्या है?
नहीं।
तारतम्य यानी गुड बेटर बेस्ट जो बोलते हैं ना, यानी इन्फिनिटिव, कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव।
हम्म।
तो अभी जैसे हमने उच्च शिक्षा ली, समझ लो हमने उच्च शिक्षा ली, उच्चतर शिक्षा ली और उच्चतम शिक्षा ली, या मैंने गुह्य ज्ञान प्राप्त किया या गुह्यतर ज्ञान प्राप्त किया और या गुह्यतम ज्ञान प्राप्त किया। तरतम यानी comparative and and superlative.
Good better
So तारतम्य यानी हम ये सोचें कि इस वस्तु का मूल्य क्या है या इसको हमने किस प्रकार से हमारे जीवन में उपयोग में लाना है। तारतम्य तो होना चाहिए ना, हमने किस वस्तु को कितना मूल्य देना चाहिए, how much should we value what, इसको कहेंगे हम तारतम्य।
right. राइट।
तो अगर हम ये सोचें कि फंडामेंटली हमको किस वस्तु की आवश्यकता है, रोटी कपड़ा और मकान,
हम्म।
वो तो सबका पूरा होना ही चाहिए। Everybody has a right to it.
Right.
वो अगर किसी का जो हक है वो छीना जाता है, that's not a good thing. So we should all get enough food, all of us, every creature on the planet. और अभी क्या है कि food supply, food production has also got concentrated in certain hands.
हम्म।
अगर छोटा अगर कोई किसान होगा तो उसके पास उतनी जमीन नहीं है कि he can till the farm, till the soil and get enough for his family और have some extra. सबके पास उतना नहीं है। तो उसमें भी फूड प्रोडक्शन, फूड सप्लाई, इसमें भी there are big vested interests these days. और फिर क्या होता है कि if we are aligned with those vested interest then we may have plentiful supply of food all the time. Whereas if we are not aligned with those interests, then we would be at the mercy of those who have the control over food supply.
हम्म।
सोचो इसके बारे में। So it's not as easy and straightforward as we think. Right now, with great luck, you and I have easy access to everything we need and we also have the wherewithal. हमारे पास इतनी संपत्ति है कि हमारी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं वो पूरी हो जाती।
हम्म।
तो हमारे लिए रोटी कपड़ा मकान का कोई इशू नहीं है। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि हमें सबको ज्ञान चाहिए होता है। We are all curious people, so education is important. और सब लोग स्वस्थ रहना चाहते हैं, तो हेल्थ is Important.
hmm.
तो इसमें देखो, जो साधु महात्मा होते हैं ना, मुनि, वो लोग एक एक डिपेंडेंस कम करते हैं। So wandering monks do away with housing, वो मकान के बिना रहते। अच्छा, उसके आगे की जो स्थिति है वो कपड़े के बिना भी रहते। जैन मुनि जो होते हैं ना, उनका ना मकान होता है ना कपड़ा होता है।
हम्म। हम्म।
दिगंबर जो मुनि होते हैं और उनका जो जीवन होता है वो बड़ा तपस्वी जीवन होता है।
हम्म।
वो केवल, और उनमें जो अन्न के ऊपर उनकी जो निर्भरता है, डिपेंडेंसी, उसको भी हो, वो कम करते हैं। वो क्या करते हैं कि दिन में एक ही बार खाना खाते हैं। अच्छा, एक ही बार करने के बाद वो हाथ में जितना आएगा ना उतना ही खाते हैं। जैसे दो हाथों में जितना आएगा उतना खाते हैं। अच्छा, कुछ लोगों का तप ऐसा होता है कि they will keep the hand like this under the hand of somebody who is giving. अच्छा, इसमें से अगर गिर गया तो फिर वो उस दिन नहीं खाते खाना। That much तप। तो ऐसा तप सबने करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सबके ऊपर निर्भर है। तो we should not expect people to live like that, और I don't know whether you would want to live like that. It's up to each one of us whether we want to. पर उस प्रकार का तप भी करने वाले लोग हैं, so they would be inspirations for us कि अगर ये आदमी ये कर सकता है तो हम जितना हम हमसे होता है उतना तो करना चाहिए। तो ठीक है, हमारे यहाँ जो कहा जाता है या जो समझाया जाता है उसमें ये समझाया जाता है कि हमारे पास संसाधन हो फिर भी वो संसाधनों के प्रति हमारे मन में आसक्ति ना हो। अच्छा, इसका उदाहरण यह है जनक राजा। जनक राजा के पास तो पूरी मिथिला नगरी थी,
हम्म।
किंतु उसकी उसमें आसक्ति नहीं थी। So he did this kingdom और he ran the kingdom as a divine duty कि मेरे भाग्य से मुझे राजा बना दिया गया है या मैं राजा बन गया हूँ because of whatever he might have done in the past lives. तो मैं इस अवसर का उपयोग कैसे करता हूँ? Should I be a tyrannical king और डेस्पॉट और should I be a benevolent king? ये मेरे ऊपर निर्भर है। तो जनक ने जो राज्य किया वो आज तक उदाहरण के जैसा प्रस्तुत किया जाता है कि इस प्रकार से राज्य करना चाहिए, निरीच्छ वृत्ति से, निरासक्त वृत्ति से, कि हाँ मैं इस राज्य का राजा हूं, किंतु ये मेरा धर्म है और मैं इसको स्वधर्म के रूप से अगर देखूंगा और उसी प्रकार से चलाऊंगा तो ये कर्म करते करते मेरी चित्त शुद्धि हो जाएगी। उसके गुरु थे, उसके गुरुजी तो बड़े जबरदस्त थे। उसके गुरुजी थे Ashtavakra.
Hmm,
That Ashtavakra was a phenomenal guru. He was a young boy and he was bent at eight places. आठ जगह पर वो टेढ़ा मेढ़ा था बेचारा, पर he was hardcore अद्वैती। एक अष्टावक्र गीता करके है, उन्होंने जो जनक राजा को बोध कराया था वो,
हम्म,
how our essential nature is beyond these three Gunas. तो ये गुण जो होते हैं ना, let's get back to our initial discussion conversation, ये तीन गुण जो होते हैं ये प्रकृति में होते हैं केवल, ये पुरुष में नहीं होते हैं।
हाँ। तो
So the pure consciousness is not attached to these in spite of our misunderstanding या मिस्टेकन नोशन कि द पुरुष is attached to प्रकृति। वो नहीं है, वो वर्चुअल है। वो
दादा बिफोर we go there एक क्वेश्चन बीच में है।
बोलो।
लाइक मेरे ओरिजिनल क्वेश्चन में प्रैक्टिकली कैसे हम इसको इस ये हमें हेल्प करेगा ये वाला जो understanding, right? So my question is, for example let's say like एक अगर हम प्रैक्टिकल लाइफ में एग्जांपल लें, बड़ा कॉमन सा एक चीज होता है कि हमें पता है कि ये काम करना है, लेकिन I am not motivated to do it and I am procrastinating. ठीक है, ये बड़ा कॉमन सा प्रॉब्लम है, एवरीवेयर it is, और रेगुलरली हो जाता है। तो अब मान लो किसी का मन इसमें स्थिर हो जाए या उसे समझ में आ जाए ये प्रिंसिपल, तो how will it help? क्या ये होगा ही नहीं या या सो दैट्स my question दादा।
होगा ही नहीं, यानी अगर ये समझ आ गया तो हम काम करना छोड़ देंगे। So if we understand what sattva is, what rajoguna is, what tamoguna is, and if we understand prakriti to be only an appearance, will we stop doing what we are doing? Is that what you're asking?
नहीं नहीं, प्रोक्रेस्टिनेशन।
Procrastination. देखो, प्रोक्रेस्टिनेशन क्यों करते हैं हम? क्योंकि हमको अच्छा नहीं लगता। हमको ये पता होता है कि ये करना चाहिए, ये करना हमारे लिए अच्छा है, लेकिन वो करने की हमारी इच्छा नहीं होती है।
Somehow the energies are against.
आगे हाँ, तो उसमें क्या होता है, आदत से होता है ना वो, ये आदत से होता है।
हाँ कुछ।
हम प्रोक्रेस्टिनेशन के लिए या लेजीनेस के लिए अभ्यस्त हैं।
हम्म।
समहाउ हमको कष्ट नहीं करना होता है। You know, we we don't feel like exerting ourselves. ये इनग्रेन्ड है somehow because of the habit from many previous births. लेकिन ऐसा नहीं है, देखो जिसको हम महत्व देंगे ना उसमें हम लगे रहते हैं।
हम्म।
So the thing you are after और the thing which you give importance to, उसके पीछे हम लोग लगेंगे बराबर।
हाँ।
अब देखो हमारे गुरुजी जो है ना, हमेशा उदाहरण देते हैं कि हमने सबने पैसे को महत्व दिया है, तो हम ये नहीं सोचते कि पैसा कमाना कठिन है इसलिए हम पैसा नहीं कमाएँगे या फिर उसके लिए कष्ट नहीं करेंगे।
हम्म।
ऐसा नहीं होता है, क्योंकि पैसा कमाना अगर हमारे लिए महत्वपूर्ण है तो हम किसी भी प्रकार से पैसा कमाने का प्रयत्न करेंगे। हमारे गुरुजी जो उदाहरण देते हैं वो कहते हैं कि above the table, below the table, <laughs> behind the table, <laughs> at the house, not at the office. <laughs> उस प्रकार से हम लोग पैसा जमा करते हैं और पैसा वो कैसा आ रहा है उसके बारे में हम चिंता नहीं करते हैं। ये अगर हम कर सकते हैं, देखो पैसे के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं ना, तो उस प्रकार से अगर हमारे मन में मैं कौन हूँ ये जानने की जिज्ञासा अगर महत्व ले लेती है तो फिर हम उसके पीछे लग जाएँगे ना।
हम्म।
तो ये प्रॉब्लम ये है कि हमने अपने आप का बोध होना, अपने स्वरूप का बोध होना, ये हमारा सर्वोच्च ध्येय है, ये समझा नहीं है। उसका महत्व अभी हमारे मन में दृढ़ नहीं हुआ है, ये समस्या है। तो हमको ये लगता है कि हम ये छोटा मोटा कुछ कर लेंगे तो उससे हमको जो सुख मिलेगा that will be good enough. वैसा नहीं है।
तो प्रोक्रेस्टिनेट ना करना, जो हमने काम करना चाहिए उसको प्रायोरिटाइज करके वो कर लेना, कर डालना, ये हमारे अल्टीमेट गोल के लिए अच्छा होता है। ये अगर हमें समझ नहीं आएगा तो हम वो नहीं करेंगे। ये जब तक हमको समझ में नहीं आता तब तक हम लोग नहीं, उसको नहीं करेंगे। So we have to completely understand that procrastinating is not good for us, so then we will not procrastinate.
hmm,
अभी क्या हो रहा है कि प्रोक्रेस्टिनेट ना करना हमारे लिए अच्छा रहेगा, ये हमारे मन में फिट नहीं बैठा है अभी तक।
नहीं हुआ है। राइट।
अगर हो जाता है तो हो जाएगा।
तो अगर बुद्धि सतोगुण में स्थिर है तो वो होएगा नहीं, तो हमें पता है we are aligned with nature.
No, बुद्धि सत्वगुण में अगर स्थिर है तो प्रोक्रेस्टिनेशन नहीं होगा।
Hmm, exactly, that's what I mean.
हाँ, Correct correct
क्योंकि फिर हमें समझ रहेगा कि भाई ये तो जरूरी है, this is logically important, so let's do it, finished, let's let's wrap it up.
correct. और उसके बाद में भी देखो, अगर सत्वगुण में स्थित हो तो ये भी पता होगा कि प्रोक्रेस्टिनेट मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं तो अपना काम जो है वो सारा समय से कर रहा हूँ, और उसके बाद जो परिणाम मिल रहे हैं वो केवल मेरे करने के कारण नहीं हो रहा है, वो सारा का सारा जो है ना प्रकृति के नियमों के कारण हो रहा है, ये मुझे पता होगा।
वो वो मिट्टी है या सोना है।
और उसमें जो कर्ता भाव का अहंकार होगा वो नहीं होगा।
सो
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, हमने ये सारे प्रिंसिपल समझ लिए,
हाँ, ओके। हम्म।
प्रिंसिपल्स हमने समझ लिए, और बेस्ड ऑन those principles हमने कुछ किया और हमको जैसा परिणाम आना चाहिए था वैसा मिला।
हम्म। हम्म।
उसके बाद हम क्या सोचते हैं? उसके बाद हम सोचते हैं कि ये मैंने किया इसलिए मुझे ये मिला।
हम्म, correct.
So we have this sense of doership when we accomplish something, specially when we accomplish something. So we will go and tell everybody कि देख तुमको पता है कि, कि मैंने ये किया है, मैंने किया है, ये बोलते हैं हम।
हम्म।
तो ये जो है इसको कहते हैं कर्ता भाव का अहंकार। कर्ता भाव का अहंकार जब तक होगा तब तक हमें कर्म का फल मिलते ही रहेगा और कर्म के फल को हमें भोगना ही होगा, अच्छा या बुरा दोनों। In fact we undertake karma with the express intention of getting good results.
तो ये जो कर्ता भाव का अहंकार है, ये दादा ये क्या सतोगुण है?
No, रजोगुण है वो, रजोगुण है,
सॉरी, ये नहीं नहीं सतगुण तो है ही नहीं, सॉरी ये रजोगुण है। हाँ रजोगुण है।
रजोगुण है। तो ये अर्जुन का प्रश्न है ना तीसरे अध्याय में, वो पूछता है भगवान से, वो बोलता है कि अथ केन प्रयुक्तोऽयं पापं चरति पुरुषः किमिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलाजि बलादिव नियोजितः।
राइट।
ये बोलता है कि किस इनविजिबल फोर्स के कारण मनुष्य पाप करने पर प्रवृत्त होता है, पाप करने के लिए प्रवृत्त होता है।
पूर्ण हो जाता है। ओके।
किमिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजिता, यानी मेरी इच्छा नहीं है फिर भी मैं पाप करता हूँ। मुझे पता है कि ये पाप है, मुझे पता है कि ये ठीक नहीं है, फिर भी मैं because of some unknown force I do it.
तो ये back to your point, right, ये कोई एक गेम चल रहा है, हमें टेम्पटेशन दिया जाता है हमेशा, टेस्ट, अच्छा आ गया तुमको, लो नया टेस्ट ले लो, अच्छा ये टॉपिक समझ में आ गया, take another test, and then we may fail, we may pass.
हाँ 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 हाँ। That is how, that is how nature propagates itself. प्रकृति को अगर प्रोपोगेट करना है तो उसको इसको टेम्प्ट करना पड़ेगा ना, जो एक्शन ओरिएंटेड प्रिंसिपल है, और एक्शन करने वाला जो है उसको उसको टेम्पटेशन देना पड़ेगा, नहीं तो एक्शन होगी नहीं।
So this is also law of nature कि हम्म
हाँ, नेचर टेम्प्ट्स अस। तो मुझे बताओ कि कोई फल अगर है पेड़ पे लगा हुआ, वो मीठा है या मुझे मीठा लगता है खाने के बाद,
हम्म
ये सारी जो प्रक्रिया है ये मैंने तो तैयार नहीं की, this is nature's law.
हम्म
अगर पका हुआ आम मैं खाता हूँ तो मुझे मीठा लगता है, और मैं कच्चा आम खाता हूँ तो मुझे खट्टा लगता है।
हम्म
Why is this? This is because I should learn from that experience. I should not pick the unripe mango. I should pick only the ripe mango, because when I eat that ripe mango, उसकी जो गुठली होती है वो जब मैं फेंक देता हूँ तो उससे दूसरा आम का पेड़ निकल सकता है। कच्चे आम से नहीं निकलता है वो। कच्चा आम अगर हम खाएँगे तो उसके अंदर की जो गुठली होती है ना, that will not be mature enough.
हम्म,
अगर उसको हम फिर से एक बार जमीन में डाल देंगे तो वो उससे पेड़ नहीं निकलेगा फिर से। निकलेगा क्या मुझे पता नहीं, मोस्ट लाइकली not.
Right.
पर जो पका हुआ आम होता है उसको हम जब खाते हैं उसके बाद में उसकी जो गुठली होती है वो अगर हमने कहीं और डाल दी तो उसमें से पेड़ निकल सकता है बाहर। ऐसे तो निकले हैं पेड़ बाहर आज तक।
हम्म
आम के जो पेड़ हैं या कोई भी जो पेड़ है, सारे जंगल के अंदर जो पेड़ है वो कैसे तैयार हुए? उसका जो फल होता है वो फल किसी ने खाया, आदमी ने नहीं, किसी बंदर ने खाया होगा या किसी पक्षी ने खाया होगा। In fact the law of propagation of वो जो पीपल का या बरगद का पेड़ जो होता है ना,
हम्म
उसका तो ऐसा है कि उसकी बीज जो होती है ना वो बड़ी छोटी होती है वो, तो उसको जब कौवा खाता है तो ये कौवे के पेट से अगर जाने के बाद वो जब बाहर निकलेगी तब जाकर के कहीं गिरेगी तो तभी वो जर्मिनेट होता है, नहीं तो नहीं होता है। You can not grow बरगद का पेड़ या पीपल का पेड़ ऐसे ही, वो नहीं होता है।
ओ
So that is why during this Pitrupaksha, अभी आने वाला है पितृपक्ष में क्या होता है कि कौवे जो होते हैं ना, उनका वो नेस्टिंग सीजन होता है।
तो उसमें हम उनको खाना खिलाते हैं, वो चावल वगैरह बना के खिलाते हैं ना।
हम्म।
So because it is, it will become easier for them to feed themselves and then <clears throat> propagate, क्योंकि they are responsible for propagating the बरगद का या पीपल का पेड़। <clears throat> और उनका ये दो जो है, they are holy for us because they have very fantastic biological properties and they preserve the ecosystem and natural balance in the ecosystem in that area.
हम्म।
तो जहाँ पर जितने अधिक होंगे वो पेड़, हमने उनको काटना नहीं चाहिए। तो ये है नेचर कंजर्वेशन का प्रिंसिपल। ये हमें पहले से पता था, लेकिन आजकल उसके बारे में उतना चिंतन नहीं होता है जितना होना चाहिए।
हम्म।
हम अगर इन सारे नियमों को ठीक से पहचानेंगे और उसके अनुसार रहेंगे, उसके अनुसार रहने का अभ्यास करेंगे, तो हमारा भी कल्याण होगा, बाकी जनता का, जगत का भी कल्याण होगा और पर्यावरण की रक्षा भी होगी।
हम्म।
ये हमें करना है, ये हमें सीखना है और इसी प्रकार से हमें रहना है। तो उस प्रकार से अगर रहेंगे तो हमारा जो जीवन का अनुभव है वो सुखद होगा। We will have a pleasant experience of life if we understand the laws of nature and live according to those laws. It's very important.
Beautiful.
उसके बाद में भी देखो, I'll get, I'll take you a bit subtler into this whole topic.
Hmm.
This is still we are in प्रकृति। प्रकृति में तीन गुण होते हैं, किंतु जो पुरुष है वो प्रकृति से लिप्त है ऐसा वो मान लेता है, होता नहीं है। See, the Purush and Prakriti can never really come together. They will appear to come together. And the Purush will think that he has come together.
बीच में एक पॉइंट आया था दादा, इसी पॉइंट, इसी के ऊपर।
बोला, बोला।
आ, जैसे जब हम अहंकार की बात कर रहे थे ना, तो अहंकार नहीं आ रहा है, मान लीजिए किसी को समझ है कि अहंकार नहीं आ रहा है, तो क्या हम बोलेंगे कि वो फ्री है आ, गुणों से?
हाँ। Of course.
हाँ।
Yes, absolutely. The one who has realized his essential nature is gunatit, is beyond the three gunas.
right.
अच्छा, वो भी कुछ ना कुछ करते हुए दिखेगा, ऐसा नहीं कि वो करते हुए नहीं दिखेगा।
Right.
The one who has gone beyond the gunas will appear like any other person. So he will also eat when he is hungry. He will also sleep when he is tired. He will wake up and he will do things. तो हम लोग सोचेंगे कि अरे ये तो हमारे जैसा ये भी खाना खाता है, सोता है, सब कुछ करता है, तो ये कौन सा महात्मा है?
हम्म।
तो गुणातीत अवस्था जो है ना,
हम्म।
वो अंदरूनी है, अंदरूनी है, उसको ऐसे प्रूव नहीं किया जा सकता है। It can not be proven like that.
दादा next नेक्स्ट
पर इसमें देखो, हाँ नेक्स्ट क्या है,
नेक्स्ट क्लास का टॉपिक आ गया।
नेक्स्ट क्लास का टॉपिक आ गया, ठीक है, उसको, उसको लिख के रखो, नेक्स्ट कल ही करेंगे उसको।
हाँ चलेगा।
तो गुणों का जो प्रैक्टिकल एडवांटेज है या उसको हमने डेली लाइफ में कैसे उपयोग में लाना है, वो ये है कि प्रकृति इस प्रकार से काम करती है, ये हमने समझना है और उसका उपयोग करना है।
हम्म।
So we do the right thing because we know if we undertake right action then the right result will happen.
Hmm.
In spite of that we should not claim the authorship of that action, because मैंने किया या किसी और ने किया, if anyone undertakes a certain action in a certain set of circumstances, the result will be exactly the same. So is the karta important? No, karta is not important, because regardless of the karta, the same result will happen if a certain action is undertaken in the same conditions
Based on the principles of nature.
based on the principles of sattva guna.
Correct.
इसका एग्जाम्पल मैं जो हमेशा देता हूँ, हम जो केमिस्ट्री में टाइट्रेशन करते हैं ना, तो we take the alkali, उसके अंदर कुछ मेथिलीन ब्लू वगैरह वो डालते हैं, मेथिलीन रेड, और फिर ऊपर से एसिड उसको ब्यूरेट में से डालते हैं, फिर एक एक एक, अ, बूंद बूंद करके और उसको घोल घोल करके, और फिर एक किसी टाइम पे जब वो न्यूट्रल हो जाता है तो उसका कलर चेंज हो जाता है।
हम्म। हम्म।
ये एक्सपेरिमेंट किया है, पता है?
हाँ।
Now if this experiment you do और I do, the result is going to be the same based on the same principle.
Right.
So is it important who does the experiment? Karta is not important. So
Hmm.
if I understand this and give up authorship, इसमें क्या खास बात है? तो भगवान की कृपा है या नेचर्स के प्रिंसिपल्स की कृपा है कि ये परिणाम मुझे मिल रहा है, इसमें मैं इंपॉर्टेंट नहीं हूँ, ये प्रिंसिपल इंपॉर्टेंट है।
हम्म। राइट।
ठीक है, तो उस प्रकार से अगर हम रहेंगे तो फिर इनके परे जाने के लिए हमने तैयारी की है या तैयारी करते हैं हम इस प्रकार से। जब समझ में आएगा, जितना समझ में आएगा उतना अच्छा है। फिर भी टेम्पटेशन नहीं होगा ऐसा नहीं है, यानी विश्वामित्र को टेम्पटेशन हो गया था
राइट। हम्म। क्योंकि वो तो फिर नेचर्स वे ऑफ प्रोपगेशन है ना।
तो हाँ एग्जैक्टली। और वो पुराने जो हमारे संस्कार होते हैं ना, वो इतने आसानी से नहीं धुलते हैं।
राइट।
That is why. तो उसमें से अगर आगे जाना है तो we have to keep trying, और क्या है, तो धीरे धीरे चला जाएगा।
हम्म।
ऐसा है। तो आज का चिंतन अभी यहाँ पे समाप्त करेंगे
बिल्कुल दादा, थैंक यू सो मच.
और फिर अगेन मिलेंगे कल। हाँ, नमस्ते।
नमस्ते दादा।